Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे टाइम एंड वर्क के प्रश्नों की। समय और कार्य के प्रश्न देखेंगे, पुरुष महिला बच्चे वाले प्रश्न पूछे जाते हैं, वही प्रश्न लेकर के आया हूं। आज के बाद इन प्रश्नों में आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा, एक बार में समझ में आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है आपका, आठ पुरुष या बारह लड़के एक कार्य सोलह दिनों में कर सकते हैं, तो बारह पुरुष और छः लड़के वही कार्य कितने दिन में कर पाएंगे? ठीक है दोस्तों, देखिए जो पूछा जा रहा है उसे अलग रखिए साइड में, पहले आप इसे सॉल्व कीजिए। आठ पुरुष हैं, आठ पुरुष का मतलब क्या हो गया, आठ मैन, ठीक है। बारह लड़के हैं, बारह लड़के का मतलब क्या हो गया, बारह बॉय, क्लियर है। आठ आदमी कार्य करते हैं तब भी कार्य सोलह दिनों में होता है, बारह लड़के कार्य करते हैं तब भी कार्य कितने दिनों में होता है, सोलह दिनों में। तो इसका मतलब क्या है, दोनों बराबर हैं, ठीक है। अब इसे कटा के छोटा कर लीजिए, अगर मैं इसे चार से कटाऊंगा तो दो बार में, चार से कटाऊंगा तो तीन बार में, तो ये आ गया आपका टू एम और ये क्या आ गया थ्री बी बराबर है। अब देखिए यहाँ पर क्या है एम, अगर मैं बी को इधर लेके आऊँगा तो एम के बटे में बी हो जाएगा, इधर क्या बचा थ्री, और मैं टू को इधर लाऊंगा तो थ्री के बट्टे में टू हो जाएगा। तो एम की वैल्यू कितनी है दोस्तों तीन, और बी की वैल्यू कितनी है दो। यहाँ तक बात समझ में आ गई, किसी को कोई डाउट नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर आपको एक काम करना है, चाहे तो आप ये वाली वैल्यू ले लो पुरुष वाली, चाहे लड़के वाली ले लो, आंसर सेम आना है, दोनों में से कोई भी वैल्यू आप ले सकते हैं, ठीक है। पुरुष वाली ले लेते हैं, आठ पुरुष मतलब आठ मैन, कार्य को कितने दिन में करना है, कार्य को करना है सोलह दिन में। ये वाली वैल्यू हमने ले ली, इस वाली को लेकर करेंगे तब भी आंसर सेम आएगा, ठीक है। ले लिया हमने, बटे में दोस्तों हमको रखना है जो पूछा जा रहा है वो क्या पूछा जा रहा है, बारह पुरुष मतलब बारह मैन, क्लियर है, और छह लड़के प्लस छह लड़के मतलब छह बॉय, कार्य को कितने दिन में कर पाएंगे, जो पूछा जा रहा है उसे नीचे रख लीजिए। अब देखिए एम की वैल्यू आपको पता है कितनी है तीन, तो एम की जगह तीन रखेंगे, तीन का मल्टीप्लाई आठ से होगा कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर चौबीस, मल्टीप्लाई कितना सोलह, ठीक है। बटे में आ जाइए, एम की वैल्यू आपको पता है तीन है, तीन का मल्टीप्लाई बारह से करेंगे कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर छत्तीस हो जाएगा, प्लस बी की वैल्यू आपको पता है दो है, तो दो रखेंगे बी की जगह, दो का मल्टीप्लाई छः से करेंगे, आप कहेंगे सर बारह हो जाएगा। किसी को यहाँ पर कोई भी डाउट नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर सॉल्व कीजिए, ऊपर तो चौबीस मल्टीप्लाई सोलह है, बटे में छत्तीस को और बारह को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है। अब ये कटेगा चौबीस से कम चौबीस, चौबीस से कट जाएगा अड़तालीस दो बार में, ठीक है, और दो से ये सोलह कट जाएगा कितनी बार में, आप कहेंगे आठ बार में। तो वही कार्य कितने दिन में कर पाएंगे, आप कहेंगे सर आठ दिन में कर पाएंगे। आठ दिन पहले ऑप्शन में दे रखा है, यही हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर, ठीक है दोस्तों। तो हमने कौन सी वैल्यू लेके आंसर किया था, आठ पुरुष। अगर मैं बारह लड़के लेकर करूंगा तब भी वही आंसर आएगा। देखिए मैं ले लेता हूं बारह बॉय, बारह बॉय भी कितने दिन में करते हैं काम को? सोलह दिन में कर रहे हैं, ले लिया। जो पूछा जा रहा है वो नीचे रखिए। क्या पूछा जा रहा है? बारह पुरुष मतलब बारह मैन प्लस छः लड़के मतलब छः बॉय। अब बी की वैल्यू आपको पता है तीन है, तो यहाँ बी की वैल्यू दो है दोस्तों, तो दो का मल्टीप्लाई बारह से करेंगे कितना हो जाएगा? चौबीस, मल्टीप्लाई कितना है? सोलह। बटे में आ जाइए, एम की वैल्यू तीन है तो तीन का मल्टीप्लाई बारह से करेंगे कितना हो जाएगा? छत्तीस, प्लस बी की वैल्यू दो है, दो का मल्टीप्लाई छः से करेंगे कितना? बारह। ठीक है, ऊपर तो आपका चौबीस मल्टीप्लाई सोलह रहेगा, बटे में आ जाइए छत्तीस बारह जोड़ो कितना? अड़तालीस। वही वैल्यू आ गई जो यहाँ थी, चौबीस से एक बार में, चौबीस से दो बार में, दो से सोलह आठ बार में, आंसर आ गया आठ दिन। चाहे तो दोस्तों आप ये वाली वैल्यू लेके आंसर कीजिए, चाहे ये वाली, दोनों में से कोई भी लेकर के कीजिए, आंसर सेम आएगा। और जो पूछा जा रहा है उसे आप बटे में रखेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी को प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, बारह पुरुष या अठारह महिला एक खेत को चौदह दिन में काट सकती हैं। देखिए बारह पुरुष काटते हैं तब भी चौदह दिन में काट देते हैं, अगर अठारह महिलाएं काटेंगी तब भी चौदह दिन में काट देंगी। तो ये क्या होता है? बराबर, मतलब बारह मैन बराबर है कितने? अठारह वुमेन के। ठीक है, अब देखिए मैं इसे कटा के छोटा कर लूँगा तो छः से कट जाएगा ये दो बार में, छः से कट जाएगा तीन बार में, ये दो एम आ गया बराबर, ये थ्री वुमेन आ गया। अब एम के बटे में दोस्तों क्या आ जाएगा? ये वुमेन आ जाएगा, इधर क्या बचा थ्री, तो थ्री के बटे में क्या आ जाएगा? दो आ जाएगा। तो एम की वैल्यू कितनी? तीन, डब्ल्यू की वैल्यू कितनी? दो। ठीक है, अब कोई एक वैल्यू ले लीजिए, आज आंसर सेम आएगा, चाहे पुरुष वाली ले लो चाहे महिला वाली ले लो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों, पुरुष वाली वैल्यू ले लेते हैं। कितने पुरुष हैं? बारह मैन। ठीक है, बारह मैन है, कार्य कितने दिन में कर रहे हैं? चौदह दिन में कर रहे हैं, ले लिया। ठीक, बटे में वो रखना है जो पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है? आठ पुरुष, मतलब आठ मैन प्लस सोलह महिलाएं, दोनों मिलकर, ठीक है, सोलह महिलाएं, महिला मतलब वुमेन, मिलकर कितने दिन में काट पाएंगे। अब देखिए एम की वैल्यू पता है तीन है, तीन का मल्टीप्लाई बारह से करेंगे कितना हो जाएगा? छत्तीस हो जाएगा, मल्टीप्लाई चौदह, बटे में आ जाइए, एम की वैल्यू तीन है, एम की जगह तीन रखेंगे, तीन का मल्टीप्लाई आठ से करेंगे, आठ तरीका कितना? चौबीस हो जाएगा, प्लस डब्लू की वैल्यू दो है, डब्लू की वैल्यू दो है तो दो रखेंगे, दो का मल्टीप्लाई सोलह से करेंगे कितना हो जाएगा? आप कहेंगे सर बत्तीस हो जाएगा। ठीक है, अब ऊपर कितना है? छत्तीस मल्टीप्लाई चौदह है, बटे में चौबीस और बत्तीस को जोड़िए, चार और दो छः हो जाएगा, दो और तीन पाँच हो जाएगा, कितना हो गया? छप्पन हो गया। ठीक है, अब मैं देखिए इसे कटाऊंगा, चौदह से कटाऊंगा तो दोस्तों कट जाएगा ये आपका, चौदह से चार बार में कट जाएगा छप्पन। ठीक है, और चार से छत्तीस कट जाएगा नौ बार में, तो नौ दिन लगेंगे दोस्तों महिला और पुरुष को मिलकर वो खेत काटने में कितना समय लगेगा? नौ दिन का समय लगेगा। तो नौ दिन किस ऑप्शन में है दोस्तों? बी ऑप्शन में आपके नौ दिन दे रखा है, यही हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर।
उम्मीद करता हूं आज के बाद इन प्रश्नों में आप कभी भी गलती नहीं करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, छः पुरुष या बारह महिलाएं किसी कार्य को बीस दिन में कर सकते हैं। आठ पुरुष और सोलह महिलाएं मिलकर इससे दोगुने कार्य को कितने दिनों में कर पाएंगे? कार्य क्या हो गया? अब हो गया कार्य दोस्तों दो गुना। ठीक है, इतनी बात समझ में आई, कार्य दो गुना हो गया। RRB में पूछा गया था दो हज़ार सोलह में और ये प्रश्न दो बार पूछा गया है। अब देखिए वही करना है सबसे पहले तो जो हम करते हुए आए हैं। ठीक है, यहाँ पर कितने पुरुष हैं? छः मैन हैं, छः ले लो, बराबर बारह महिलाएं हैं तो बारह वुमेन ले लो। ठीक है, अब यहाँ पर मैं इसे कटा लूँगा तो दोस्तों ये कटेगा, तीन से कटाऊंगा दो बार में और इसे तीन से कटा लूँगा तो ये कट जाएगा तीन से चार बार में। तो ये हो गया टू एम और ये कितना हो गया फोर वुमेन। अब यहाँ पर एम के बटे में दोस्तों ये डब्लू आ जाएगा, इधर क्या बचेगा चार, इधर क्या बचेगा बटे में आके दो, ये इधर आएगा तो चार के बटे में दो। एम की वैल्यू चार हो गई, डब्लू की वैल्यू दो हो गई। ठीक है, चाहे ये वाली वैल्यू ले लीजिए चाहे आप ये वाली, कोई सी भी ले लीजिए आप। मैं ले लेता हूँ छः मैन। ठीक है, मैंने वैल्यू ले ली छः मैन। कितने दिन में कर रहे हैं छः आदमी? बीस दिन में कर रहे हैं काम को, तो छः मल्टीप्लाई बाई बीस। जो पूछा जा रहा है उसे नीचे रखेंगे। क्या पूछा जा रहा है? आठ पुरुष, आठ मैन प्लस सोलह महिलाएं कितने दिन में करेंगे? एम की वैल्यू आपको पता है चार है तो चार रखेंगे एम की जगह, फिर चार का मल्टीप्लाई छः से करेंगे कितना हो जाएगा? चौबीस हो जाएगा, तो चौबीस मल्टीप्लाई बाई बीस बटे में एम की वैल्यू आपको पता है चार है, चार अट्ठे कितना हो जाएगा? बत्तीस। तो यहाँ पर हम क्या रखेंगे? चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, तो यहाँ पर बत्तीस प्लस डब्लू की वैल्यू दो है, दो का मल्टीप्लाई सोलह से करेंगे कितना हो जाएगा? ये भी आपका बत्तीस हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसे चौबीस मल्टीप्लाई बीस ऊपर है तो चौबीस मल्टीप्लाई बाई बीस ऊपर है रखिए, बट्टे में बत्तीस और बत्तीस को आप जोड़ लेंगे कितना हो जाएगा? आप कहेंगे सर ये चौंसठ हो जाएगा। कितना हो गया दोस्तों? चौंसठ हो गया। अब इसे क्या करेंगे? कटा लेंगे, इसे कटा लेंगे, किसी संख्या से कटा लीजिए। अगर मैं इसे कटाऊं दोस्तों आठ से कटाऊंगा, आठ तरीक का चौबीस, आठ अट्ठे चौंसठ कटेगा। क्लियर, आठ अट्ठे चौंसठ कटेगा। अब मैं इसे कटाऊंगा, देखिए दो से कट जाएगा ये दस बार में और दो से कट जाएगा ये चार बार में कट जाएगा। इतनी बात समझ में आई, चार बार में कट गया। अब तीन का मल्टीप्लाई मैं दस से कर दूं तो कितना हो जाएगा? तीस, बटे में कितना आ जाएगा आपका? ये चार आ जाएगा। क्लियर, कितना आ गया? बटे में चार आ गया। अब मैं इसे देखिए दो से कटा के पहले करूँ छोटा तो ये पंद्रह हो जाएगा, दो से इसे कटाऊंगा तो दो। अब दो से पंद्रह में डिवाइड दूंगा तो कितना आएगा? सेवन पॉइंट फाइव आएगा। दो से पंद्रह में डिवाइड देंगे कितना आएगा? सेवन पॉइंट फाइव, मतलब साढ़े सात। तो ये तो हो गया आपका एक कार्य, लेकिन दोगुने कार्य की बात कर रहा, पहले आपका कार्य कितना था? सेवन पॉइंट फाइव, अब दोगुने कार्य की बात कर रहा है तो साढ़े सात का दोगुना कितना हो जाएगा? दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, साढ़े सात का दोगुना कितना हो जाएगा? आप कहेंगे सर पंद्रह हो जाएगा, तो पंद्रह होगा उसका दोगुना कार्य। तो कितने दिन में कर पाएंगे? आपसे पूछ रहा है कि दोनों मिलकर इससे दोगुने कार्य को कितने दिन में कर पाएंगे? पंद्रह दिन में कर पाएंगे। पहले कार्य को कर रहे थे हम साढ़े सात दिन में, और काम जब उसका डबल हो जाएगा तो उसे पंद्रह दिन में कर पाएंगे। ठीक है, चार गुना हो जाएगा, पंद्रह दिन में करना चार गुना हो जाएगा तो तीस दिन में कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई है। तो पंद्रह हो जाएगा आपके प्रश्न का सही आंसर सी ऑप्शन। उसके दोगुने कार्य को कितने दिन में कर पाएंगे? पंद्रह दिन में। उम्मीद करता हूं किसी को कोई डाउट प्रश्न में नहीं होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, चार आदमी तथा छह लड़के किसी काम को पाँच दिन में पूरा करते हैं, जबकि छह आदमी और चार लड़के उसे चार दिन में पूरा कर लेते हैं, तो आठ आदमी और बारह लड़के उस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। देखिए समझना इस प्रश्न को, ये प्रश्न समझने वाला है और बाद में अब मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे कि पाँच सेकंड में ही आप इस प्रश्न को सॉल्व कर देंगे। सबसे पहले डिटेल देख लीजिए, कितने आदमी हैं? चार आदमी, मतलब चार मैन, ठीक है, बराबर कितने? छः लड़के, मतलब छः बॉय। काम को कितने दिन में कर रहे हैं? पाँच दिन में कर रहे हैं। इतनी बात समझ में आई, बराबर। फिर क्या होता है, छः आदमी होते हैं, मतलब छः मैन, क्लियर, छः मैन। यहाँ पर दोस्तों मैं बात करूं, चार आदमी तथा छः लड़के किसी काम को, मतलब ये दोनों मिलके, चार आदमी और छः लड़के मिलके किसी काम को पाँच दिन में करते हैं, तो ये मिल किया दोस्तों तो इसे मिला देंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या है, छः आदमी और चार लड़के उसी काम, मतलब ये दोनों आदमी मिलके उसी काम को चार दिन में कर रहे हैं। छः आदमी और चार लड़के, मतलब चार बॉय मिलके किसी काम को कितने दिन में कर रहे हैं? आप कहेंगे सर चार दिन में कर रहे हैं। इतनी बात समझ में आई। अब देखिए पाँच का मल्टीप्लाई चार से करेंगे, पाँच चौके बीस एम हो जाएगा ये, प्लस पाँच छः के तीस बी हो जाएगा, बराबर का साइन है बराबर, चार छः चौबीस एम हो जाएगा, प्लस चार चौके सोलह बी हो जाएगा। यहाँ तक तो किसी को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गई बात। अब देखिए इसे कटा लेंगे, ये क्या है बीस एम, यहाँ चौबीस एम। अब ये बीस एम इधर जाएगा तो चौबीस एम में से माइनस हो जाएगा, जब चौबीस एम में से बीस माइनस हो जाएगा तो इधर कितना बचेगा, चार एम बचेगा, ठीक। अब सोलह बी इधर जाएगा तो तीस बी में से माइनस हो जाएगा तो कितना बचेगा आपके पास, चौदह बी बचेगा। किसी को यहाँ तक समझने में कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बराबर। अब देखिए यहाँ पर क्या है दोस्तों, आपका बी है, तो बी के बटे में दोस्तों इधर बी, एम इधर आएगा तो बी के बटे में एम हो जाएगा, बराबर। इधर क्या है, चार है, और ये चौदह इधर आएगा तो चार के बटे में चौदह हो जाएगा। क्लियर, इतनी बात समझ में आई। अब इसी को हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। देखिए इसी को हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे और आपके प्रश्न का आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखिए अब देखिए बी की वैल्यू कितनी आ गई, चार आ गई। एम की वैल्यू दोस्तों कितना आ गई, चौदह आ गई। एम की वैल्यू चौदह आ गई। अब आपको क्या करना है, एक वैल्यू ले लीजिए, चाहे आप ये वाली वैल्यू लेकर के सॉल्व कीजिए प्रश्न को, चाहे ये वाली, कोई भी एक ले लो, आंसर सेम आना है, यही मैं बता चुका हूँ। तो हम पहले वाली वैल्यू यहाँ पर ले लेते हैं। कितनी एम है दोस्तों आपके पास, चार एम प्लस छः बी। काम को कितने दिन में कर रहे हैं? आप कहेंगे पाँच दिन में कर रहे हैं, ठीक है। और जो पूछा जा रहा है उसे हम कहाँ रखेंगे? बटे में रखेंगे। पूछा क्या जा रहा है? आठ आदमी और बारह लड़के। आठ आदमी मतलब आठ मैन, बारह लड़के मतलब बारह बॉय। क्लियर? कितने दिन में करेंगे ये पूछ रहा है। अब एम की वैल्यू आपको पता है कितनी है, चौदह है। एम की वैल्यू चौदह है, एम की जगह चौदह रखेंगे, चौदह का मल्टीप्लाई चार से करेंगे कितना हो जाएगा, चौदह चौका छप्पन। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा छप्पन प्लस बी की वैल्यू आपको पता है कितनी है, चार है, तो बी की जगह चार रखेंगे, चार का मल्टीप्लाई छः से करेंगे, चार छः कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, ठीक। और मल्टीप्लाई कितना है दोस्तों, पाँच है यहाँ पर, मल्टीप्लाई पाँच। बटे में आ जाइए, एम की वैल्यू आपको पता है चौदह है, चौदह का मल्टीप्लाई कितने से करेंगे, आठ से, तो चौदह एक सौ बारह होता है, एक सौ बारह प्लस बी की वैल्यू आपको पता है चार है, बारह चौके कितना होता है अड़तालीस, तो यहाँ पर अड़तालीस ले लेंगे। अब इनको जोड़ लीजिए, आंसर आ जाएगा। देखिए छप्पन प्लस चौबीस कितना हो जाएगा, चार इधर दे दो, साठ और बीस अस्सी, कितना हो गया दोस्तों, ऊपर अस्सी मल्टीप्लाई कितना हो गया पाँच, और बटे में कितना हो जाएगा एक सौ बारह में अड़तालीस जोड़ेंगे, एक सौ बारह में अड़तालीस जोड़ेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, पहले से आठ दे दो एक सौ बीस और चालीस जोड़ दो एक सौ साठ, कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया आपका एक सौ साठ। इसी को कटा लीजिए। अब देखिए अस्सी से एक सौ साठ कटेगा दो बार में, दो से पाँच को काटूंगा तो कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव। तो उस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे, टू पॉइंट फाइव मतलब ढाई दिन में पूरा कर लेंगे। और टू पॉइंट फाइव को आप कैसे लिख सकते हैं, दो सही एक बटे दो ऐसे भी लिख सकते हैं टू पॉइंट फाइव को। क्लियर है? तो आपके प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा, दो सही एक बट्टे दो दिन। क्लियर? अब देखिए ये तो आपकी समझ में आ गया होगा, पूरा डिटेल में है। अब एक ऐसा तरीका जानिए जिससे कि क्या होगा, पाँच सेकंड में ही आपका आंसर आ जाएगा। कितने सेकंड में? पाँच सेकंड में आंसर आ जाएगा। देखिए समझिए प्रश्न को, पहले कितने आदमी थे, चार आदमी थे, और बाद में कितने आदमी हो रहे हैं, आठ हो रहे हैं, आदमी डबल हो गए। पहले कितने लड़के थे, छः, बाद में कितने हो गए, बारह, लड़के भी डबल हो गए। मतलब जो व्यक्ति पहले कार्य को पाँच दिन में कर रहे थे, चार और छह लड़के मिलके पाँच में, अब आदमी भी डबल हो गए, आठ हो गए चार से, लड़के भी डबल हो गए, बारह हो गए। और काम पहले पाँच दिन में हो रहा था तो अब आधे समय में नहीं हो जाएगा। जैसे मान के चलिए एक आदमी पहले किसी कार्य को एक दिन में कर रहा है, अब एक आदमी तो एक दिन में कर रहा है, अगर आदमी हो गए दो तो काम आधे दिन में नहीं हो जाएगा दोस्तों, पॉइंट फाइव दिन में नहीं हो जाएगा। एक आदमी एक काम को एक दिन में कर रहा है और आदमी एक की जगह आपने जब दो लगा दिए तो काम आधे समय में हो जाएगा, तो समय आधा हो जाता है। जब आदमी डबल हो जाते हैं तो समय आधा हो जाता है। तो वही चीज़ यहाँ पर है, पहले चार आदमी थे, अब आदमी हो गए आठ, पहले छह लड़के थे, अब लड़के हो गए बारह, मतलब डबल हो गए। पहले जितने व्यक्ति थे उसके डबल हो गए। जब डबल हो गए दोस्तों तो पहले जब काम आपका पाँच दिन में हो रहा है तो अब क्या होगा, डबल हो गए तो आधे समय में होगा, आधे में होगा तो दो से डिवाइड कर दीजिए, दो सही एक बट्टे दो, मतलब ढाई तो आ जाएगा आपके प्रश्न का सही आंसर।
बात आ गई दोस्तों समझ में? तो मैं उम्मीद करता हूं किसी को समझने में कोई डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, चार पुरुष और पांच महिलाएं किसी कार्य को दस दिन में कर सकते हैं। पांच पुरुष और दस महिलाएं उसी कार्य को आठ दिन में कर सकते हैं, तो आठ पुरुष और दस महिलाएं कितने दिन में कर सकते हैं? SSC 2014 में पूछा गया था। अब देखिए दोस्तों डिटेल में कैसे करते हैं वो तो मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको वो तरीका बता रहा हूँ कि पाँच सेकंड में आंसर आ जाएगा इन प्रश्नों का। यदि इस तरीके से प्रश्न दिया जाए तो पाँच सेकंड में। देखिए पहले कितने व्यक्ति थे? पहले चार आदमी थे। कितने आदमी थे पहले? चार। चार आदमी थे। बाद में कितने आदमी हो रहे हैं? आठ पुरुष हो रहे हैं। कितने पुरुष हो रहे हैं बाद में? आठ पुरुष हो रहे हैं, मतलब आठ मैन। पहले कितनी महिलाएं थीं? पहले पांच महिलाएं थीं। बाद में महिलाएं कितनी पूछ रहा है? दस महिलाएं लगा रहा है, दस वुमेन लगा रहा है। तो देखिए पहले आदमी चार थे, आठ हो गए डबल। पहले महिलाएं पांच थीं, अब कितनी हो गई? डबल। दोस्तों पहले ये दोनों मिलकर के काम को कितने समय में कर रहे थे? कितने समय में कर रहे थे? पहले चार आदमी और पांच महिलाएं, कितने आदमी थे टोटल मिलाकर के? नौ। बाद में कितने हो गए? आठ और दस कितने? अठारह। इसके डबल हो गए कि नहीं हो गए? पहले नौ व्यक्ति थे, अब कितने हो गए? अठारह हो गए। तो पहले काम दस दिन में कर रहे थे ये, अब काम दोस्तों कितने में करेंगे? जब डबल आदमी हो गए तो काम कितने में कर लेंगे? आधे समय में कर लेंगे, आधा मतलब पाँच दिन में कर लेंगे। समझ में आई दोस्तों बात? नौ आदमी थे तो काम दस दिन में हो रहा था, अब आदमी हो गए डबल, तो दस दिन की जगह कितना आधा समय लगेगा कि नहीं लगेगा? दस दिन में हो रहा था, अब होगा पाँच दिन में। तो बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। डायरेक्ट देखकर ही आंसर बता देंगे दोस्तों, ऐसी ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ सभी की समझ में आ गया होगा। अब एक और क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे और क्लियर हो जाए। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, छह पुरुष और आठ लड़के किसी काम को दस दिन में, जबकि छब्बीस पुरुष और अड़तालीस लड़के उसे दो दिन में करते हैं, तो पंद्रह पुरुष और बीस लड़के उसे कितने दिन में पूरा करेंगे? देखिए दोस्तों समझिए, पहले कितने पुरुष लगाए थे? छह पुरुष लगाए थे। और पूछ कितने पुरुष की रहा है? पंद्रह पुरुष की पूछ रहा है। कितने पुरुष की पूछ रहा है? पंद्रह पुरुष। जो पूछा जा रहा है वो रखेंगे। और बाद में लड़के कितने थे पहले? आप कहेंगे सर आठ लड़के थे। कितने लड़के थे? आठ बॉय थे। और बाद में कितने बॉय का पूछ रहा है? बीस बॉय का पूछ रहा है। क्लियर? बीस बॉय का। समझ में आई बात? अब देखिए यहां पर आप देखिए पहले छह थे आदमी, बाद में पंद्रह आदमी हो गए, तो छह से पंद्रह कितने गुना पर है? आप कहेंगे सर ढाई गुना पर है। पहले आठ लड़के थे, बाद में लड़के कितने हो रहे हैं? बीस। आप कहेंगे सर ये भी ढाई गुना पर है। ठीक है, समझ में आई बात? पहले कितने व्यक्ति थे? आठ और छह चौदह व्यक्ति काम पर लगाए गए थे। बाद में कितने व्यक्ति हो गए? आप कहेंगे सर पैंतीस व्यक्ति हो गए। कितने हो गए? पैंतीस। कितने गुना पर है? ये भी दोस्तों कितने गुना पर है? आप कहेंगे सर ढाई गुना पर है, क्योंकि अगर चौदह का मल्टीप्लाई दो से करूंगा कितना? अट्ठाईस हो जाएगा, ये तो दो गुना हो गया। और ढाई गुना के लिए दोस्तों क्या करेंगे? चौदह का आधा कर देंगे, सात होता है, तो इसमें सात और जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा? पैंतीस हो जाएगा। तो ढाई गुना हो गया।
तो देखिए पहले कितना समय लग रहा था, दस दिन का समय लग रहा था। कितने दिन का समय लग रहा था? दस दिन का समय लग रहा था। अब ये ढाई गुना ज़्यादा व्यक्ति दे दिए तो ढाई से डिवाइड कर दीजिए आप इसको, कितनी बार जाएगा? चार बार में। तो काम अब कितने दिन में हो जाएगा? चार दिन में हो जाएगा। पहला ऑप्शन हो जाएगा आपकी क्वेश्चन का सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी की समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया होगा। जब दो गुना व्यक्ति थे पिछले क्वेश्चन में तो हमने दो से डिवाइड कर दिया था क्योंकि आधा समय लगेगा। अब ढाई गुना है तो ढाई से डिवाइड कर देंगे, चार दिन का समय लगेगा। तो उम्मीद करता हूं किसी को भी इन प्रश्नों में अब कोई डाउट नहीं होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो शेयर कर दीजिए दोस्तों में, ठीक है दोस्तों, शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, ठीक है, और कमेंट करके हमें बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।